दोस्तों नमस्कार। ashes सीरीज के दूसरे टेस्ट में बेशक australia मजबूत स्थिति में हो, लेकिन Nathan Lyon का एक बड़ा झटका हो सकता है australia के लिए, क्योंकि Nathan Lyon जो है सीरीज से बाहर हो सकते हैं। जी हां, सीरीज से बाहर होने का खतरा है, क्योंकि Nathan Lyon ने खुद इस बात की पुष्टि की है कि उनकी प-, जो पिंडली है, calf है जिसे कहते हैं, calf में, आ, मल्टीपल उनके इंजरीज हैं, कई तरह की इंजरीज से उन्हें रूबरू होना पड़ रहा है और उन्हें इस वक्त रिहैब की जरूरत है। तो जाहिर सी बात है कि australia की जो वेबसाइट है उसने भी इस बात की पुष्टि की है कि गेंदबाज जो है ये, आ, पूरी सीरीज से बाहर हो सकता है, पूरी बाहर सीरीज से बाहर होने का खतरा है। स्टीव स्मिथ ने इसे बहुत बड़ा झटका बताया है अपनी टीम के लिए। और वहीं 2013 में हम आपको याद दिला दें कि आखिरी बार, आ, वो हटे थे इंजरी की वजह से और वो lord's टेस्ट ही था, और उसके बाद से उन्होंने लगातार 100 टेस्ट मैच खेले हैं। जी हाँ, लगातार 100 टेस्ट मैच खेलना एक गेंदबाज के लिए बहुत बड़ी बात है और वो दुनिया के पहले खिलाड़ी हैं जिन्होंने लगातार सौ, आ, सौ मैच, सौ, सौ टेस्ट मैच खेले हैं बतौर गेंदबाज, क्योंकि इससे पहले एलिस्टर कुक ये कमाल कर चुके हैं, Mark Waugh, Sunil Gavaskar, Allan Border, Brendon McCullum, लेकिन ये सब के सब बल्लेबाज हैं, विशुद्ध रूप से बल्लेबाज हैं, लेकिन Nathan Lyon जो है विशुद्ध रूप से गेंदबाज हैं। वो बात अलग है कि पिछले मुकाबले में उन्होंने अपनी बल्लेबाजी से भी अच्छा खासा जलवा दिखाया था और अपनी टीम को जीत दिलाई थी। और वहीं अब australia बेहद मजबूत स्थिति में है और 37वें ओवर में अगर हम देखें तो उन्होंने एक कैच लपकने की कोशिश की थी जिस पर वो, आ, उनके calf या जो उनकी पिंडली है उसमें एक खिंचाव आ गया था। मल्टीपल इंजरीज हैं उनको, जिसकी वजह से, आ, उन पर खत-, खतरा मंडराने लगा और अब उन्होंने इस बात की पुष्टि कर दी है कि वो रिहैब की उनको ज़रूरत पड़ेगी और रिहैब का मतलब होगा पूरी सीरीज से बाहर होना। यह australia के लिए बहुत बड़ा झटका है। तो अब ऐसी स्थिति में, आ, जो australia के पास विकल्प है वो है टॉड मर्फी। हम वही टॉड मर्फी जिन्होंने virat kohli को बहुत परेशान किया था भारत दौरे में और 4 टेस्ट मैचों में 4 बार उन्हें आउट किया था, और इतना ही नहीं, डेब्यू टेस्ट जो था उसमें भी उन्होंने 7 विकेट चटकाए थे। तो अब बहुत संभव है कि अगले टेस्ट में हेडिंगले में आपको, आ, Nathan Lyon की जगह टॉड मर्फी खेलते हुए दिखाई दें। कितना बड़ा झटका मानते हैं आप australia के लिए? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार।